आज फिर से मार ली नबाजी, ले गए ना फर्स्ट रैंक। बार बार बोलता हूं, हमेशा बोलता हूं, वीडियो पूरा देखा करो। अगर वीडियो पूरा नहीं देखोगे कैसे यूनिक टीम बनाओगे? एक एक करके मैं बार बार आपको सब कुछ समझाता हूं कि कैसे किस कंडीशन में किसको लेके जाना है, फिर भी आप सुधरते नहीं, आप बदलते नहीं। खुद को बदलो यार, वीडियो देखा करो। सारा डेटा मैं लेकर आया तो आता हूं आपके लिए फैंटेसी का, जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन आप उस चीज को गौर से देखते नहीं हो। मैंने कल के वीडियो में भी आपको एक एक करके बताया था कि किस कंडीशन में किसको लेके जाना है। आप सब भर भर के 11 प्लेयर को लेकर गए, फिर भी मैंने मना किया था भाई ये 11 प्लेयर आज इनमें से 4 से 5 खिलाड़ी फ्लॉप जा सकते हैं, महा फ्लॉप जा सकते हैं, और ठीक वैसा ही हुआ। मैंने जो बताया ठीक वैसा ही हुआ। मैंने कैमरॉन ग्रीन के बारे में बताया था कि कैप्टन बनेगा और फाइनली वो कैप्टन बना। मैंने थंबनेल पर भी लिखकर आपको दिया था, समझ में नहीं आता है। मैंने एक एक करके बताया था। मैंने जयदेव उनादकट के बारे में भी बोला था कि भाई ये खेलेगा, क्या मतलब इशारा दिया था, समझना चाहिए। उसके बाद ट्राविस हेड के बारे में भी बताया था, लेकिन इतना ज्यादा फ्लॉप जाएगा ये मुझे अंदाजा नहीं था। तो देखो 80% रिजल्ट मैं दे रहा हूं, अगर 100 दे दूं, 100 दे दूं तो क्या जीत जाओगे? बिल्कुल जीत जाओगे। लेकिन अगर ऐसा होता तो मैं खुद क्यों नहीं जीत लेता? समझने की बात है भाई। मैं सारा डेटा कलेक्ट करके आप लोगों तक पहुंचाता हूं, सारा इंफॉर्मेशन पहुंचाता हूं, इसलिए कि आप कॉम्बिनेशन अच्छी लगा सको और अच्छे रैंक को अचीव कर सको, इसलिए करता हूं। बाकी समझना ना समझना वो आपकी मर्जी है। बार बार बोलता हूं, एक ही बात बोलता हूं, वीडियो को पूरा देखा करो, पूरा देखोगे समझ में आएगा। अगर समझ में नहीं आता है एक बार में दोबारा देखा करो, ठीक है ना। तो आज के इस वीडियो में 8 ऐसे प्लेयर हैं जो कॉमन होने वाले हैं, दोनों टीमों से 4-4 प्लेयर हैं। अब वो कौन से प्लेयर हैं, क्या वो फिर से आज के इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं, मैं आपको फाइनली बताने वाला हूं। कौन सा खिलाड़ी है जिसको ड्रॉप करने की जरूरत है, किसको अपनी टीम में कंसीडर करने की जरूरत है जिसका सिलेक्शन परसेंटेज कम हो और वो आपको अच्छे पॉइंट्स दे सके, जैसा कि मैं सारे वीडियो में बताता हूं। और 9 फिक्स प्लेयर और 6 ऐसे रिस्की प्लेयर मैं आपको देने वाला हूं जो मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, शहबाज अहमद ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद अब्दुल शमद के बारे में भी बोला था। कुछ ऐसे प्लेयर होते हैं जो भाई लोग बहुत कम लेके जाते हैं लेकिन अच्छे पॉइंट्स देने की उम्मीद होती है, तो ऐसे खिलाड़ी को अपनी टीम में कंसिडर करना चाहिए जो ग्रैंड लीग को बड़े इजीली आसानी से आपको विन करा सके। तो चलो आगे बढ़ते हैं, उससे पहले फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो। आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है यार। अपने भाई का सपोर्ट करो यार, दिल से बोल रहा हूं। अपने दोस्तों में दबा के शेयर कर दो भाई, मैं आप लोगों के साथ हूं और मैं कभी नहीं चाहूंगा कि आप लोगों का लॉस हो, आप लोगों के फायदे की बात करता हूं और हमेशा इतनी मेहनत करके सारा डेटा कलेक्ट करके आप लोगों तक पहुंचाता हूं सारे इंफॉर्मेशन को, ठीक है ना। चलो अब हम यहां पर सबसे पहले जानेंगे ये जो मैच खेला जाने वाला है ईडन गार्डन के अंदर कोलकाता, 26 अप्रैल साढ़े सात बजे शाम को आज ये मैच शाम को साढ़े सात बजे खेला जाने वाला है। मैच नंबर बयालीस है भाई, मैच नंबर ये बयालीस है, बयालीसवां मैच है ये, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे हम यहाँ पे बढ़ते हैं और यहाँ पर सबसे पहले दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन आपके सामने है, आप देख सकते हो। अब देखो यहाँ पर कोलकाता की तरफ से चार ऐसे प्लेयर, प्लेयर हैं। देखो ग्रैंड लीग में क्या है भाई, ग्रैंड लीग में उन खिलाड़ियों के ऊपर नजर रखना होता है जिनको सारे लोग लेके जाते, ज्यादातर लोग लेके जाते हैं ना, ऐसे खिलाड़ियों को ऊपर नजर रखना पड़ता है। आपको उनमें से छांटना पड़ता है कि कौन खिलाड़ी आज परफॉर्मेंस करने वाला है और कौन फ्लॉप जा सकता है, जिनको भर भर के लोग अपनी टीम में कंसीडर कर रहे हैं। ऐसे खिलाड़ी को अपनी टीम से बाहर करो ताकि आप ग्रैंड लीग को आसानी से जीत सको और उसकी जगह ऐसे खिलाड़ी को अपनी टीम में कंसीडर करो जो जिसको कम लोग लेकर जा रहे हैं लेकिन वो आज आपको अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। इसलिए बार बार मैं बोलता हूं ये कॉमन प्लेयर पे जरूर से नजर बना कर रखना। तो देखो इसमें चार कॉमन प्लेयर है कोलकाता की तरफ से। एक तो फिलिप साल्ट कॉमन प्लेयर है, उसके बाद सुनील नारायण कॉमन प्लेयर है। अब आ जाते हैं यहां पर आंद्रे रसल कॉमन प्लेयर है, उसके बाद श्रेयस अय्यर कॉमन प्लेयर। ये चार ऐसे प्लेयर हैं जो कॉमन हैं। अब यहां पर आपको समझने की ये जरूरत है, क्या ये चारों में ये चारों ट्रस्टेड प्लेयर हैं जो आज के इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है या करके दे सकता है। अगर नहीं दे सकता, जिसके ऊपर डाउट है, हम उसको अपनी टीम से बाहर करेंगे और उसकी जगह ऐसे खिलाड़ी को अपनी टीम में कंसिडर करेंगे जो आपको अच्छे पॉइंट्स लेके दे सकता है। फाइनली बताने वाला हूं दोस्तों, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहां पर बात करें पंजाब की तरफ, तरफ से, तो यहां भी, यहां भी आपको चार ऐसे प्लेयर मिलेंगे जिनको लोग अपनी टीम में ज्यादातर कंसिडर कर रहे हैं। अस्सी परसेंट लोग अपनी टीम में कंसीडर करते हुए चल रहे हैं। अब देखो उनमें से कौन खिलाड़ी है, तो सेम करन कॉमन प्लेयर। उसके बाद देखेंगे आप तो यहां पर मैं आपको बता दूं लियाम लिविंगस्टन कॉमन प्लेयर, उसके बाद एस सिंह कॉमन प्लेयर। अब आ जाते हैं यहां पर हम देखेंगे रवाडा कॉमन प्लेयर। ये चार ऐसे प्लेयर हैं जिनको अपनी टीम में लोग कंसीडर कर रहे हैं और एक तरफा कंसीडर कर रहे हैं। तो क्या ये चार का चार चलने वाले हैं? अगर नहीं चलने वाले, इनमें से चारों में से कौन ऐसा खिलाड़ी है जिसके ऊपर शक है जो नहीं चलेगा? आ, तो आज फाइनली उसकी जगह हम किसको रखने वाले हैं, ये सब कुछ एक एक करके बताने वाला हूं। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम यहां पर पिच का एनालिसिस करेंगे। ईडन गार्डन का जो पिच है ना भाई, उसका एनालिसिस करेंगे। आ, हम देखने वाले हैं कि यहां पर डेटा क्या कहता है, पिच का बिहेवियर क्या, क्या कहता है, उसके अकॉर्डिंग कैसे हम खिलाड़ियों को अपनी टीम में कंसिडर करेंगे, सब कुछ एक एक करके हम यहां पर जानेंगे। तो देखो यहां पर जो एवरेज स्कोर है ना एक सौ पैंसठ का है, हाईएस्ट स्कोर सीएसके का है दो सौ पैंतीस रन पे चार विकेट, वहीं लोएस्ट स्कोर आरसीबी उनचास रन पे दस विकेट फेंक दिया था। अब देखो पिच कंडीशन की बात करें तो बैलेंस पिछले रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग बैलेंस है, लेकिन इस मैच में क्या हो सकता है फाइनली उसका prediction मैं करने वाला हूं। उससे पहले ईडन गार्डन पे आईपीएल के कितने मैचेस खेले गए हैं फाइनली हम देखने वाले। तो 90 मैचेस टोटल इस ग्राउंड पे खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने 38 मैचेस को विन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाले ने बावन मैचेस को विन किया। अब यहां पे जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बॉलिंग करना पसंद करेगी, चूंकि फर्स्ट बॉलिंग करने वाले को यहां पर ज्यादा एडवांटेज है, देख रहे हो आप, ठीक है ना। वहीं पे बात करें वेन्यू स्कोरिंग पैटर्न की, तो आप देखेंगे डेढ़ सौ से नीचे सत्ताईस बार बना है, वहीं पे डेढ़ सौ और एक सौ उनहत्तर के बीच में उन्नीस बार बना है, और एक सौ सत्तर और एक सौ नवासी के बीच में सत्ताईस बार बना है, और एक सौ नब्बे से ऊपर सत्रह बार बना है। तो मैं आपको बता दूं ये पिच भाई बैटिंग फ्रेंडली रह सकता है, ये मेरा prediction है, जहां पर एक्सपेक्टेड स्कोर आपको एक सौ अस्सी प्लस देखने को मिल सकता है। अब देखो एक सौ अस्सी प्लस तभी आपको देखने को मिलेगा जब कोलकाता फर्स्ट बैटिंग करती है। कोलकाता अगर फर्स्ट बैटिंग करती है उस कंडीशन में आपको यहां पर एक सौ अस्सी प्लस स्कोर बनते हुए दिख सकते हैं। अगर पंजाब फर्स्ट बैटिंग करती है तो हो सकता है एक सौ साठ रन पर ही सिमट जाए, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। चलो अब यहां पे मैंने बता दिया बैटिंग फ्रेंडली पिच रह सकता है। उसके बाद जो टीम टॉस जीतेगी उम्मीद है कि वो फर्स्ट बॉलिंग करना पसंद करेगी। अब उसके अकॉर्डिंग किस बॉलर्स को अपनी टीम में कंसिडर करना है, किस बैट्समैन को लेके जाना है जो आपको अच्छे पॉइंट्स दे सकता है, फाइनली एक एक करके बताने वाला हूं। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे हम यहां पर सबसे पहले इस ग्राउंड पे पिछले तीन मैचों का लेखा जोखा देखेंगे ताकि इस मैच में आसानी हो हमें टीम क्रिएट करने में। हम अगर इन तीनों मैचों का लेखा जोखा देख लेंगे ना तो पता चलेगा कि आगे इस मैच में क्या हो सकता है। देखो इक्कीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को केकेआर और आरसीबी के बीच में मैच हुआ। केकेआर फर्स्ट बैटिंग करते हुए दो सौ बाईस रन का टारगेट दिया, वहीं पे आरसीबी दो सौ इक्कीस रन तक पीछा की भाई और दस विकेट अपना फेंक करके एक रन से मैच को केकेआर से हार गई थी, ठीक है ना। यहां पर डिफेंडिंग करते हुए केकेआर ने मैच को विन किया था। फर्स्ट इनिंग में यहां पे छह विकेट गिरे, सेकंड इनिंग में यहां पे नौ, टोटल पंद्रह विकेट्स गिरे थे। पेसर के खाते में बारह और स्पिनर के खाते में तीन। आ जाते हैं यहां पर सोलह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को इसी IPL दो हज़ार चौबीस में केकेआर और राजस्थान के बीच में मैच हुआ। केकेआर फर्स्ट बैटिंग करते हुए यहां पर दो सौ तेईस रन का शानदार पारी खड़ा किया था, वहीं पर राजस्थान ने पीछा करते हुए दो सौ चौबीस रन बना करके इस मैच को चेज कर लिया। मतलब कि यहां पर जो टीम जीती थी वो चेसिंग करते हुए, ठीक है ना। अब फर्स्ट इनिंग में यहां पर विकेट्स गिरे थे छह और सेकंड इनिंग में यहां पर सात, टोटल यहां पे तेरह विकेट्स गिरे थे। पेसर के खाते में आठ और स्पिनर के खाते में पांच। आ जाते हैं यहां पर चौदह अप्रैल दो हज़ार चौबीस इसी IPL दो हज़ार चौबीस की बात कर रहे हैं। एलएसजी और केकेआर के बीच में मैच हुआ। एलएसजी फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ इकसठ रन का टारगेट दिया, वहीं पे केकेआर ने चेज करते हुए एक सौ बासठ रन बना करके इस मैच को जीत लिया भाई। और फर्स्ट इनिंग में यहाँ पर विकेट्स गिरे सात और सेकेंड इनिंग में दो, टोटल यहाँ पे नौ विकेट्स गिरे, पेसर के खाते में सात और स्पिनर के खाते में दो। आपने देखा यहाँ पर एक मैच डिफेंड करते हुए जीता गया था, वहीं पे दो मैच चेस करते हुए यहाँ पर जीता गया था। तो मैंने आपको क्या बताया कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बॉलिंग करना पसंद करेगी, चूंकि चेज करना यहाँ पे आसान है, ठीक है ना। अब यहाँ पर ज्यादातर विकेट्स आपने देखा कि पेसर के मतलब पेसर ज्यादातर विकेट्स यहाँ पे लेके जाते हैं स्पिनर के अपेक्षा। अब इस कंडीशन में किस पेसर को लेके जाना है, किस कंडीशन में लेके जाना है, फर्स्ट इनिंग में ज्यादा लेके जाना है या सेकेंड इनिंग में ज्यादा लेके जाना है, किस क्वालिटी स्पिनर को अपनी टीम में आपको कंसिडर करना चाहिए फर्स्ट इनिंग के लिए या सेकंड इनिंग के लिए, सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों, अगर पहली बार इस चैनल पे आए हो, पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नीचे लाल बटन आपको दिख रहा होगा, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, चूंकि लाखों लोग इस चैनल का फायदा उठा रहे हैं, तो आपको पीछे नहीं रहना है। वैसे भी आईपीएल का सीजन चल रहा है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन को जरूर से ऑल पे सेट करना, ताकि जब भी मैं कोई फ्रेश वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और फिर उस वीडियो को बड़े आसानी से आप देख पाओ, ठीक है ना। चलो अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करना है। लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ मिल जाएगा, जहां आप बड़े आसानी से TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं। चूंकि यहां पर सब कुछ मैं फ्री में देता हूं, एक भी पैसा आपसे नहीं लेता हूं, एक भी पैसा आपका नहीं लगता है। सारा डेटा, सारा इंफॉर्मेशन फैंटेसी से रिलेटेड सब कुछ मैं फ्री में देता हूं, ठीक है। तो जल्दी से ये सब कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं और यहां पर बॉलिंग परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पे क्या है फाइनली देखने वाले हैं। पिछले तीन मैचों का लेखा जोखा हम यहां पे देखने वाले हैं। तो पिछले तीन मैचों में पेसर को टोटल 27 विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग में 16 और सेकंड इनिंग में 11। तो यहां पर दोनों इनिंग्स के लिए पेसर अच्छे खासे विकेट्स लेकर जाते हैं, लेकिन फर्स्ट इनिंग में ज्यादा विकेट्स पेसर को मिलते हैं, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। वहीं पे टोटल तीन मैचों में स्पिनर को यहाँ पे 10 विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग में तीन और सेकंड इनिंग में सात। सेकंड इनिंग के लिए स्पिनर यहाँ पर अच्छे खासे विकेट्स लेकर जा सकते हैं। फर्स्ट इनिंग में मतलब पेसर और सेकंड इनिंग में स्पिनर, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे यहाँ पर हम देखने वाले हैं इस IPL 2024 में इन दोनों टीमों का परफॉर्मेंस क्या रहा है। तो फाइनली यहाँ पे देखने वाले हैं। देखो यहाँ पर कोलकाता की बात करें तो कोलकाता पिछले सात मैचों में पांच मैचेस को विन की है और सिर्फ दो मैचेस को लूज की है। वहीं पे पंजाब किंग्स की बात करें तो पिछले आठ मैचों में छह मैचेस को लूज की है और सिर्फ दो मैचेस को विन किया है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कोलकाता नाइट राइडर्स का पलड़ा बहुत ही ज्यादा भारी है पंजाब के ऊपर, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे हम देखने वाले हैं कि हेड टू हेड रिकॉर्ड्स, मतलब जब ये दोनों टीम आमने सामने पिछले बत्तीस मैचों में हुई, तो इनका क्या रिकॉर्ड रहा, क्या परफॉर्मेंस रहा, फाइनली हम ये देखने वाले हैं। तो देखो टोटल मैचेस बत्तीस खेले गए इन दोनों टीमों के बीच में। केकेआर ने इक्कीस मैचेस को विन किया, वहीं पंजाब ने सिर्फ ग्यारह मैचेस को विन किया। लास्ट सीजन की बात करें, दो मैच हुए जिन, जिनमें केकेआर एक मैच को विन की और पंजाब ने एक मैच को विन किया, तो यहां भी केकेआर का पलड़ा भारी है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे हम यहां पर बात कर लेते हैं लास्ट जो मैच इन दोनों टीमों में आ, हुई थी, मतलब क्या आमना सामना इन दोनों टीमों का लास्ट मैच में जो हुआ था, अब उसमें क्या रिकॉर्ड रहा, तो फाइनली हम देखने वाले हैं। आठ मई दो हज़ार तेईस की बात है, पंजाब और केकेआर के बीच में मैच हुआ था। पंजाब फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ उनासी रन का टारगेट दिया था, सात विकेट के नुकसान पे पूरे बीस ओवर में केकेआर ने चेस कर दिया था, एक सौ बिरासी रन बना करके, वहीं पे पांच विकेट से केकेआर इस मैच को विन की थी। अब देखो इसमें खिलाड़ी कौन कौन परफॉर्मेंस किया था, तो देखो पी सिंह ने बारह रन बनाया था पंजाब की तरफ से, वहीं पे शिखर धवन ने संतावन रन, एल लिविंगस्टन ने पंद्रह रन जीरो विकेट, उसके बाद राहुल चहर दो विकेट लेके गया था। राहुल चहर के ऊपर नजर बना के रखना है। नथन एलिस की बात करें, हरप्रीत बरार की बात करें, एक एक विकेट लेके गया था। देखो राहुल चहर प्लेइंग इलेवन में नहीं है लेकिन खेल सकता है, अब वो कैसे खेलेगा फाइनली सब कुछ बताऊंगा। कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से नीतीश राणा इक्यावन रन, उसके बाद आंद्रे रसल बयालीस रन और रिंकू सिंह इक्कीस रन नाबाद। वरुण चक्रवर्ती तीन विकेट लेके गया था। वरुण चक्रवर्ती को कैसे लेके जाना है, किस कंडीशन में लेके जाना है फाइनली बताऊंगा। हर्षित राणा दो विकेट, ठीक है ना, हर्षित राणा भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे यहां पर विकेट कीपिंग सेक्शन की हम बात कर लें तो कोलकाता की तरफ से फिलिप साल्ट खेलता हुआ दिखेगा। अब फिलिप साल्ट क्या इस मैच में परफॉर्मेंस कर पाएगा, तो फाइनली हम बात करने वाले हैं। देखो फिलिप साल्ट अड़तालीस, दस, नवासी इस तरह से सैंतालीस का एवरेज है हेड टू हेड में, जब पंजाब के अगेंस्ट खेलता है सैंतालीस के एवरेज से, और वेन्यू पे तो गजब रिकॉर्ड है अड़सठ का, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट रह सकता है, ठीक है ना। वहीं पे पंजाब किंग्स की तरफ से बात करें पी सिंह, उसके बाद जितेश शर्मा, ये दो खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। अब पी सिंह की बात करें पैंतीस रन जीरो, उसके बाद दस, उस, उससे पहले चार, इस तरह से तेरह का एवरेज है, बहुत ही खराब प्रदर्शन है आ, मतलब कोलकाता के अगेंस्ट। उसके बाद वेन्यू पे भी खराब रिकॉर्ड है, तो मैं तो लेके नहीं जाने वाला, बाकी आपको कैसे लेके जाना है फाइनली बताने वाला हूँ। जितेश शर्मा की बात करें तेरह उन्नीस, तेरह नौ और उनतीस, यहाँ पे इक्कीस का एवरेज है, उसके बाद यहाँ भी इक्कीस का एवरेज है, दो मैच खेला हुआ, बयालीस रन बनाया हुआ, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर जितेश शर्मा इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन अब मैं फाइनली बताने वाला हूँ कैसे लेके जाना है। तो देखो अगर फर्स्ट इनिंग में पंजाब किंग्स की बैटिंग आती है तो जितेश शर्मा के साथ जा सकते हो, या फिर आप पी सिंह के, इन दोनों में से किसी एक को लेके जाना। मुझे लगता है कि इन दोनों में से कोई एक ड्रीम टीम में बनता हुआ दिख सकता है। यहां पर आप एक से दो का कॉम्बिनेशन रख सकते हो। अगर दो रखते हो, देखो फिलिप साल्ट को तो मैं फिक्स लेके जाऊंगा, ये मेरा फेवरेट भी होने वाला है। अब इन दोनों में से आपको डिसाइड करना है, अगर दो लेके जाते हो तो इन दोनों में से डिसाइड करना है किसके साथ जाना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा जितेश शर्मा, ठीक है ना। बाकी आप एक के साथ जाते हो तो सिर्फ फिलिप साल्ट के साथ आप जा सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और यहां पर हम बैटिंग सेशन में देखेंगे कि कोलकाता की तरफ से चार खिलाड़ी आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब वो चार कौन से प्लेयर हैं? ए रघुवंशी, उसके बाद श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, रिंकू सिंह, ये चार खिलाड़ी खेलते हुए आपको दिखेंगे। अब ए रघुवंशी की बात करें, तीन रन, तीस रन, सात रन, चौबीस रन एक मैच में चलता है, दूसरे में नहीं चलता है। हेड टू हेड में रिकॉर्ड नहीं है और वेन्यू पे तो बहुत खराब प्रदर्शन है। तो ए रघुवंशी को आप कैसे लेके जाओगे फाइनली बताने वाला हूं। श्रेयस अय्यर की बात करें, पचास, ग्यारह, अड़तीस, चौंतीस बहुत अच्छे मतलब रिसेंट फॉर्म में है। उनतीस का एवरेज है हेड टू हेड में, चौबीस का एवरेज है वेन्यू पे, इंपॉर्टेंट रह सकता है श्रेयस अय्यर इस मैच में भी। वेंकटेश अय्यर की बात करें, सोलह, आठ, तीन इस तरह से अट्ठाईस का एवरेज है बैटिंग से यहाँ पर हेड टू हेड में और चार में एक विकेट है। सोलह का एवरेज है वेन्यू पे, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड नहीं है तो आप इग्नोर कर सकते हो, लेकिन कैसे लेके जाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। रिंकू सिंह, रिंकू सिंह चौबीस रन, बीस रन इस तरह से अभी ड्रीम टीम में बहुत टाइम से नहीं आ रहा भाई। पच्चीस का एवरेज है हेड टू हेड में, उसके बाद सैंतालीस का एवरेज है वेन्यू पे, तो वेन्यू पे अच्छा करता है तो रिंकू सिंह के साथ कैसे जाना है वो भी बताने वाला हूँ। पंजाब किंग्स की तरफ से बात करें, तीन खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे, आर रोसो, उसके बाद शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा, ये तीन खिलाड़ी खेलते हुए आपको दिखेंगे। अब आर रोसो की बात करें, बहुत ही खराब फॉर्म से गुजर रहा है भाई, बहुत खराब फॉर्म से गुजर रहा है। नौ, एक, पाँच, दस इस तरह से हेड टू हेड में रिकॉर्ड नहीं है, वेन्यू पे रिकॉर्ड नहीं है और आईपीएल में उन्नीस का एवरेज है। तो आर रोसो को आप अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो, चूंकि अभी तक बहुत ही खराब प्रदर्शन चल रहा है, हो सकता है कि इस मैच में आपको अच्छे पॉइंट्स लेके दे सकता है। शशांक सिंह की बात करें, आठ रन, इकतालीस रन, नौ रन, छियालीस रन, इकसठ रन, मतलब एक मैच में चलता है दूसरे में नहीं चलता है, लेकिन हेड टू हेड में बहुत खराब प्रदर्शन है, वेन्यू पे अभी तक खेला हुआ नहीं है। उसके बाद आशुतोष शर्मा की बात करें, तीन रन, इकसठ रन, तैंतीस रन इस तरह से, तो आशुतोष शर्मा को आप ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर कितने खिलाड़ी लेके जाना है, तो तीन से चार खिलाड़ी आप यहाँ पे रख सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि तीन खिलाड़ी तो पक्का ड्रीम टीम में आपको नजर आ सकता है। अब यहाँ पे मेरा फेवरेट कौन हो सकता है फाइनली बताने वाला हूँ, श्रेयस अय्यर मेरा फेवरेट यहाँ पर हो सकता है। उसके बाद बात करें इस मैच में आशुतोष शर्मा मेरा फेवरेट होने वाला है, ये दो खिलाड़ी मेरे फेवरेट है। बाकी देखो ए रघुवंशी को आप ट्राई करना भाई फर्स्ट इनिंग के लिए, फर्स्ट इनिंग में जब कोलकाता बैटिंग करती है उस कंडीशन में वेंकटेश अय्यर को आप सेकंड इनिंग के लिए ट्राई कर सकते हो, रिंकू सिंह को फर्स्ट इनिंग के लिए ट्राई कर सकते हो आप। उसके बाद हम यहाँ पे बात करें आर रोसो की, तो आर रोसो को आप ट्राई करना सेकेंड इनिंग के लिए, ठीक है ना। सेकेंड इनिंग में अगर पंजाब किंग्स की बैटिंग आती है तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। वहीं पे शशांक सिंह की बात करें तो फर्स्ट इनिंग के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद आशु-, आशुतोष शर्मा को तो मैं फिक्स लेके जाऊंगा। तो ये सब कुछ मैंने आपको बता दिया। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर बढ़ते हैं और ऑलराउंडर सेक्शन में हम देखेंगे कोलकाता की तरफ से कौन कौन खेलने वाला है। फाइनली हम यहाँ पे जानने वाले हैं। देखो आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर ग्रैंड लीग आपको जीतना है तो वीडियो पूरा देखना बनता है भाई। आगे मैं क्या बताने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है ना। देखो कोलकाता की तरफ से सुनील नारायण, आंद्रे रसल, ये दो खिलाड़ी आपको खेलते हुए दिखेंगे। सुनील नारायण की बात करें तो दस रन दो विकेट, एक सौ नौ रन दो विकेट, भाई बहुत अच्छे टच में है बैटिंग से, यहाँ पे बीस का एवरेज है। उसके बाद चौबीस में तैंतीस विकेट है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पे प-, वेन्यू पे पंद्रह का बैटिंग से एवरेज है, उसके बाद छप्पन में सड़सठ विकेट है, इंपॉर्टेंट रहेगा भाई, लेके जाना भाई।
आंद्रे रसल की बात करें, आंद्रे रसल भी इंपॉर्टेंट रहेगा, मैं दोनों खिलाड़ी के साथ जाऊंगा, ठीक है ना। हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है, सैंतीस का बैटिंग एवरेज है और चौदह में पंद्रह विकेट है। उसके बाद पंजाब किंग्स की तरफ से बात करें, सैम करन एलिमिनेशन ही खेलता हुआ दिखेगा। सैम करन की बात करें, सैम करन को भी छोड़ना नहीं बनता भाई, उनतालीस का एवरेज है बैटिंग से, सात में चार विकेट है और वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, वेन्यू पे एक ही मैच खेला हुआ है, चल नहीं पाया भाई, चार ही रन बना पाया। तो सैम करन इस मैच में अच्छा कर सकता है। एलिमिनेशन की बात करें, एलिमिनेशन भी इस मैच में अच्छा कर सकता है। ये चार खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। लेकिन अब फाइनली मैं आपको बताने वाला हूँ, इनमें से मुझे लगता है कि तीन से चार खिलाड़ी के साथ आपको जाना चाहिए, लेकिन कम से कम तीन खिलाड़ी यहाँ पे ड्रीम टीम में आपको बनते हुए दिख सकते हैं। आप चार के साथ भी जा सकते हो, चारों का चार आप रख सकते हो, ठीक है ना। ये चारों का चार इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन तीन तो लेके जाना बनता है भाई। अब देखो यहाँ पर अगर तीन लेके जाते हो तो आप सुनील राणा आंद्रे रसल को फिक्स ही कर देना। यहाँ पर सैम करन एलिमिनेशन में से इन दोनों में से किसी एक को लेके जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो हेड टू हेड में आ, मतलब इसका एलिमिनेशन का अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, उसके बाद वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, और यहाँ पे वेन्यू की बात करें तो सैम करन का रिकॉर्ड खराब है। तो आप उसके अकॉर्डिंग एक टीम पे मान लो सैम करन को ड्रॉप करते हो तो उस पर एलिमिनेशन के साथ जा सकते हो, अगर एलिमिनेशन को ड्रॉप करते हो सैम करन के साथ जा सकते हो, अगर तीन रखते हो तो, अगर चार रखते हो तो चारों को लेके जाना, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर मेरा फेवरेट तो चारों का चार होने वाला है। अब मैं चारों के साथ भी जाने वाला हूँ, तीन के साथ भी जाने वाला हूँ, अलग अलग तरह से कॉम्बिनेशन बनाऊंगा। देखो ग्रैंड लीग क्या है, संभावनाओं का खेल है, आपको संभावनाओं को क्रिएट करना होता है कि आपको क्या लगता है, आपका दिल क्या कहता है कि आज के इस मैच में क्या हो सकता है। अगर आपने पिच का एनालिसिस कर लिया ना तो आपको फाइनली पता चलेगा कि कौन सी टीम किस पे भारी पड़ सकती है। आ, ये मैं आपको बता सकता हूँ। देखो यहाँ पर मैं कोलकाता की तरफ से ज़्यादातर टीम बनाऊंगा, क्योंकि कोलकाता की टीम वैसे भी भारी है पंजाब के सामने, तो कोलकाता की तरफ से ऑब्वियसली मैं टीम बनाऊंगा। लेकिन पंजाब की तरफ से मैं तभी टीम बनाऊंगा जब पंजाब टॉस जीतेगी, ठीक है ना। तो एक एक आध टीम बना सकता हूँ, ज़्यादा नहीं। वैसे कोलकाता ही इस मैच को जीत सकती है और पचानवे परसेंट मैं टीम कोलकाता की तरफ से बनाने वाला हूँ, ठीक है ना। देखो ग्रैंड लीग के कुछ पॉइंट्स मैं आपको आगे बताऊंगा। सबसे पहले हम यहाँ पे बॉलिंग सेशन में देख लेते हैं। देखो कोलकाता की तरफ से चार खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे, सुयाश शर्मा, मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती, ये चार खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। अब इन चारों में इंपॉर्टेंट कौन हो सकता है वो फाइनली हम बात करने वाले हैं। देखो यहाँ पर पर मैच में दोनों टीम मिला करके ना बारह से तेरह विकेट्स गिरते हैं। अब यहाँ पर विकेट्स भी अच्छे खासे गिरते हैं, तो कहीं ना कहीं बॉलर्स विकेट लेके जाएंगे। तो देखो यहाँ पर सुयश शर्मा सुयश शर्मा की बात करें, जीरो जीरो लगातार जीरो, यहाँ पे हेड में एक में एक विकेट है, नौ में पाँच विकेट है, उतना मतलब मुझे नहीं लगता कि लेके जाना चाहिए, मैं तो कट मार रहा हूँ। मिचेल स्टार्क की बात करें, मिचेल स्टार्क इस मैच में अच्छा कर सकता है, दो तीन विकेट लेके आपको दे सकता है। हर्षित राणा की बात करें, लगातार दो मैचों से विकेट ले रहा है, इस मैच में विकेट लेस रहेगा, मैं तो लेके नहीं जाने वाला, लेकिन आप चाहो तो हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, एक मैच में दो विकेट है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। उसके अकॉर्डिंग आप आ, मतलब फर्स्ट इनिंग में अगर कोलकाता की बॉलिंग आती है तो हर्षित राणा को ट्राई कर सकते हो।
मतलब हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है ना। वरुण चक्रवर्ती को सेकेंड इनिंग में ज़्यादा बेटर रहेगा, सेकेंड इनिंग में कोलकाता अगर बॉलिंग करती है तो आप लेके जाना ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है ना। पंजाब किंग्स की तरफ से बात करें, हरप्रीत बराड़, हर्षल पटेल, कगिसो रवाडा और अर्शदीप सिंह, ये चार खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। अब पंजाब का जो बॉलिंग लाइनअप है ना बहुत गजब का है भाई। हरप्रीत बराड़ की बात करें उनतीस रन जीरो विकेट, इक्कीस रन भाई रन भी बनाता है अच्छा खासा, इकतीस का एवरेज है, हेड टू हेड में तीन मैच खेला हुआ है, इकतीस रन बनाया हुआ है, एक विकेट लिया हुआ है। उसके बाद बात करें हर्षल पटेल की तो लगातार देख रहे हो तीन तीन विकेट ले रहा है और लगातार विकेट ले रहा है भाई। हर्षल पटेल इस मैच में विकेट ले सकता है। अब देख सकते हो हेड टू हेड में बारह में तेरह विकेट है और वहीं पे चार में तीन विकेट है, तो हर्षल पटेल इंपॉर्टेंट हो सकता है, आप अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो। कगिसो रवाडा की बात करें, पिछले मैच में विकेटलेस था, इस मैच में एक आध विकेट आपको लेके दे सकता है, नौ में बारह विकेट है, तो कगिसो रवाडा को आप लेके जा सकते हो। अर्शदीप सिंह की बात करें, अर्शदीप सिंह आठ में आठ विकेट है, आप सेकेंड इनिंग के लिए ट्राई करना, अदरवाइज छोड़ के जा सकते हो। यहाँ से आप चार से पाँच खिलाड़ी लेके जा सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि चार खिलाड़ी यहाँ पे ड्रीम टीम में आपको बनते हुए दिख सकते हैं। अब मेरा फेवरेट कौन होने वाला है, तो मिचेल स्टार्क इस मैच में मेरा फेवरेट होने वाला है। अगर अगर देखो यहाँ पे कोलकाता अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है तो हर्षित राणा के साथ मैं जाऊंगा फेवरेट बना करके, अगर सेकंड बॉलिंग करती है तो मैं वरुण चक्रवर्ती को फेवरेट बनाऊंगा। ये कंडीशन है, यहाँ से दो खिलाड़ी लेके जाऊंगा, वो कंडीशन के ऊपर है। फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग करती है कोलकाता तो हर्षित राणा और सेकंड इनिंग में बॉलिंग करती है तो वरुण चक्रवर्ती। लेकिन मिचेल स्टार्क दोनों इनिंग्स के लिए मैं कंसिडर करूंगा अपनी टीम में। ये हो गए दो खिलाड़ी। अब देखो यहाँ पर कगिसो रवाडा को मैं फिक्स करूंगा, ठीक है ना, और हर्षल पटेल को मैं फिक्स करूंगा। ये चार खिलाड़ी फिक्स लेके जाऊंगा मैं, बाकी आप पांच भी लेके जा सकते हो। अर्शदीप सिंह को आप सेकेंड इनिंग के लिए ट्राई करना, जैसा कि मैंने बताया, ठीक है ना। तो सब कुछ मैंने बता दिया भाई, क्या रहता है कुछ नहीं रहता है भाई। अगर इसके अकॉर्डिंग आप दो तीन टीम चार टीम बनाते हो ना तो उसमें कॉम्बिनेशन लगाओ, अपना भी दिमाग थोड़ा सा लगाओ यार। मैं सारा डेटा आपके लिए लेके आता हूँ, सारा इन्फॉर्मेशन आपको बताता हूँ किस कंडीशन में किसको लेके जाना चाहिए। इससे ज़्यादा बेटर क्या होगा, लगातार अगर आप वीडियो मेरा देख रहे होंगे ना पूरा, तो आपको पता चल रहा होगा कि मैं किस तरह का एनालिसिस करता हूँ, किस तरह का prediction देता हूँ जो आपके लिए बेनिफिशियल होता है। आज भी आपने देखा, आप मतलब कल के मैच में आ, इतना जबरदस्त prediction दिया यार, कैमरॉन ग्रीन के बारे में कोई नहीं सोचा होगा कि कैप्टन बनेगा। मैंने बता दिया, थंबनेल पर भी लिख के बता दिया कि कैमरॉन ग्रीन कैप्टन कैप्टनसी पारी खेल सकता है। उसके बाद जयदेव उनादकट के बारे में बताया था, किसी ने नहीं बताया था पूरी यूट्यूब पर, मैंने बताया था कि जयदेव उनादकट आ सकता है। अब आने का मतलब यह है कि उसको रखना बनता है, मैंने रखा भी था, ठीक है ना। इस तरह से भाई टी नटराजन के बारे में मैंने बोला था कि विकेट लेके जाएगा और विकेट लेके गया। वैसे अस्सी परसेंट रिजल्ट मेरा ना बिल्कुल सही रहा, अस्सी परसेंट रिजल्ट हमारा सही रहा। अब इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए भाई, बीस परसेंट अपना भी दिमाग लगाओ यार। अगर हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट मैं दे दूं तो मैं आपको क्यों दूंगा, मैं खुद क्यों नहीं बनाऊंगा टीम, ये चीज़ समझना भाई। मैं तो इन्फॉर्मेशन देता हूं आपको, मैं कंडीशन वाइज बताता हूं किस कंडीशन में कौन चल सकता है, सारा रिकॉर्ड पलट के ना, पढ़ के ना, फिर मैं आप लोगों के रूबरू होता हूं और आप लोगों को समझाता हूं और बताता हूं। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं और यहां पे कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से हम बात करने वाले हैं कि कौन कितने ओवर फेंकने वाला है।
अब देखो यहाँ पर मिचेल स्टार्क आपको तीन से चार ओवर करता हुआ दिख सकता है, हर्षित राणा यहाँ पे चार ओवर कर सकता है, उसके बाद सुनील राणा यहाँ पे चार ओवर कर सकता है, आंद्रे रसल की बात करें दो से तीन ओवर कर सकता है, उसके बाद सुयाश शर्मा यहाँ पे दो ओवर कर सकता है, वरुण चक्रवर्ती चार ओवर कर सकता है भाई, ये चीज ध्यान में रखना है। उसके बाद बाकी ओवर बटेंगे भाई। ये देखो मेन बॉलर यहाँ पे वरुण चक्रवर्ती हो गया, उसके बाद आप देखेंगे सुनील नारायण और यहाँ पे मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा, ये चार है ना, चार चार चौका सोलह, सोलह ओवर ये तो फेंक देंगे, बाकी के ओवर बटेंगे। Starting over Mitchell Starc, Harshit Rana, Sunil Narine खेलता हुआ दिखेगा, उसके बाद आंद्रे रसल, उसके बाद हर्षित राणा, मिचेल स्टार्क ये डेथ ओवर करते हुए दिखेंगे। इसके अकॉर्डिंग बॉलर्स को अपनी टीम में आप बड़े इजीली कंसिडर कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम देखेंगे पंजाब की तरफ से कौन बॉलर कितने ओवर फेंकने वाला है। तो अर्शदीप सिंह यहाँ पे तीन से चार ओवर करता हुआ दिख सकता है, कगिसो रबाडा चार ओवर करता हुआ दिख सकता है, सैम करन यहाँ पे तीन से चार ओवर करता हुआ दिख सकता है, हरप्रीत बरार आपको दो से तीन ओवर करता हुआ दिख सकता है, राहुल चहर, देखो भाई राहुल चहर आपको मैं बता दूं राहुल चहर इंपॉर्टेंट हो सकता है, आगे आपको फाइनली पता चलेगा। देखो यहाँ पर तीन से चार ओवर राहुल चहर करता हुआ दिख सकता है अगर खेलता है तो। हर्षल पटेल आपको तीन से चार ओवर करता हुआ दिख सकता है, बाकी लियान लिस्टन भी दो से तीन ओवर करता हुआ दिख सकता है। अब देखो यहाँ पे स्टार्टिंग ओवर सैम करन, अंदर अर्शदीप सिंह और कगिसो रबाडा करता हुआ दिखेगा। डेथ ओवर हर्षल पटेल, अर्शदीप सिंह और रबाडा, सैम करन ये करते हुए दिखेंगे। अब चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर हम प्लेयर बैटल देखने वाले हैं। प्लेयर बैटल यहाँ पर आप देखने वाले हैं कोलकाता की तरफ से। तो देखो सुनील नारायण को अर्शदीप सिंह ने एक बार आउट किया, कगिसो रबाडा ने दो बार आउट किया, उसके बाद सिकंदर रजा ने एक बार आउट किया, फिलिप साल्ट को सैम करन ने चार बार आउट किया, उसके बाद हर्षल पटेल ने एक बार आउट किया, हरप्रीत बरार ने एक बार आउट किया, श्रेयस अय्यर को यहाँ पर आप देखेंगे तो सैम करन ने एक बार आउट किया, हर्षल पटेल ने दो बार आउट किया, राहुल चहर ने तीन बार आउट किया, नथन एलिस ने एक बार आउट किया। अब आया तो यहाँ पे वेंकटेश अय्यर की बात करें, अर्शदीप सिंह ने एक बार आउट किया, कगिसो रबाडा ने एक बार आउट किया, उसके बाद हर्षल पटेल ने एक बार किया, राहुल चहर ने दो बार आउट किया, ठीक है ना। राहुल चहर को खिलाया जा सकता है इस मैच में भाई। रिंकू सिंह की बात करें, हर्षल पटेल ने रिंकू सिंह को एक बार आउट किया, एक एक बार राहुल चहर ने भी आउट किया हुआ है और क्रिस वोक्स ने आउट किया हुआ है। आंद्रे रसल को यहाँ पे सैम करन ने तीन बार आउट किया हुआ है, अर्शदीप सिंह ने एक बार आउट किया हुआ है, बाकी यहाँ पे हर्षल पटेल ने दो बार आउट किया हुआ है, उसके बाद नाथन एलिस ने एक बार आउट किया हुआ है। तो कुछ इस तरह से है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर बढ़ते हैं और यहाँ पर पंजाब की तरफ से देखेंगे तो उतना कोई खास आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं कोलकाता की तरफ से बेंच पे कौन कौन खिलाड़ी बैठा हुआ है और क्या परफॉर्मेंस है। तो ये सब कुछ आपके सामने है, सारे खिलाड़ियों का लेखा जोखा है। अब देखो इसमें कौन खेल सकता है, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई खेलता हुआ आपको दिखेगा। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम जानने वाले हैं कि यहाँ पर पंजाब की तरफ से कौन खेल सकता है। तो इसमें एक खिलाड़ी मेरी नज़र में है जो आपको खेलता हुआ दिख सकता है, वो है राहुल चहर, ठीक है ना। ये खेलता हुआ दिख सकता है या फिर नथन एलिस को खिलाया जा सकता है, लेकिन मुझे लगता है ज़्यादा उम्मीद है राहुल चहर का।
आ, ये खिलाया जा सकता है राहुल चहर को। चलो अब हम सीधा सीधा हम चलेंगे और कहाँ चलेंगे, सीधा नौ फिक्स प्लेयर पे चलेंगे। अब फाइनली हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं कि किस टीम से हम कितने खिलाड़ी को अपनी टीम में कंसीडर करने वाले हैं। तो देखो यहाँ पर मैं कोलकाता की तरफ से पाँच खिलाड़ी लेके जाऊँगा और पंजाब की तरफ से चार खिलाड़ी। तो वो कौन से खिलाड़ी है फाइनली बताने वाला हूँ। तो फिलिप साल्ट को मैं फिक्स करने वाला हूँ, सुनील नारायण को फिक्स करने वाला हूँ। उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पर, तो आंद्रे रसल मेरा फिक्स रहेगा। उसके बाद यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती, देखो वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा, इन दोनों में से कोई एक फिक्स रहेगा, जैसा मैंने वीडियो में आपको कंडीशन बताया, ठीक है ना। उसके बाद मिचेल स्टार्क फिक्स रहेगा। ये पांच खिलाड़ी मेरे फिक्स रहेंगे भाई। अब तीन खिलाड़ी मैं आपको बताता हूँ जो मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। एक तो यहाँ पे ए रघुवंशी को आप जीएल में ट्राई कर सकते हो, जीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद वेंकटेश अय्यर को आप ट्राई कर सकते हो, जीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे तो रिंकू सिंह, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखो इन तीनों में से ना भाई कोई खिलाड़ी है ना एक ऐसा जो ड्रीम टीम का हिस्सा बन सकता है, अब उसको आप रोटेट करके ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पर सीबीसी का कंटेंडर कौन हो सकता है, तो फाइनल बताने वाला सुनील नारायण तो सबसे ऊपर है सीबीसी का कंटेंडर, लेकिन स्ट्रॉन्ग वर्सेस बिग का कॉम्बिनेशन याद रखना, सब लोग इसी को लेके जाएंगे। तो इस पे इसको अगर कैप्टन रखते हो तो वाइस कैप्टन आपका वीक होना चाहिए। अगर यहाँ से आप वीसी रखते हो तो कैप्टन आपका वीक होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर आप आंद्रे रसल के साथ भी जा सकते हो एज ए सीबीसी, अब मिचेल स्टार्क के साथ इस मैच में जा सकते हो। वरुण चक्रवर्ती अगर सेकेंड इनिंग में वरुण चक्रवर्ती बॉलिंग करता है तो सीबीसी बना सकते हो। अब यहाँ पे पंजाब की तरफ से हम बात कर लें तो चार फिक्स प्लेयर करने वाला हूँ यहाँ पे, वो कौन से प्लेयर हैं फाइनली बताने वाला हूँ। सेम करन को मैं फिक्स करने वाला हूँ, लियाम लिविंगस्टन को फिक्स करने वाला हूँ। उसके बाद आ जाते हैं ए शर्मा को मैं फिक्स करने वाला हूँ, ये तीन हो गए। कगिसो रबाडा को मैं फिक्स करने वाला हूँ, ये चार खिलाड़ी मैं फिक्स लेके जाने वाला हूँ। बाकी देखो यहाँ पे आ, रिली रोसो, ये आपको जीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, तीन खिलाड़ी यहाँ भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद आपको बता दूं जितेश शर्मा को जीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ट्राई कर सकते हो। अब आ जाता है यहाँ पर, देखो यहाँ पर आपको हर्षल पटेल, ये जीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर राहुल चहर खेलता है ना वो भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन सेकेंड इनिंग के लिए, ठीक है ना। अब देखो सीबीसी किसको बना सकते हो, तो यहाँ पे आप अगर रिस्क टेकर हो, जिस टीम पे आप आर रोसो को रखते हो ना, एक टीम पे कम से कम वीसी तो बना ही सकते हो भाई। उसके बाद सेम करन यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है तो इसके साथ विक का कॉम्बिनेशन होना ज़रूरी है। उसके बाद लियाम लिविंगस्टन को भी आप सीबीसी ट्राई कर सकते हो, कम से कम एक आध टीम पे ट्राई कर ही सकते हो। उसके बाद यहाँ पे रवाडा के साथ भी एक आध टीम पे जा सकते हो। राहुल चहर अगर खेलता है सेकेंड इनिंग के लिए तो उसमें सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करता है तो आप उसको सीबीसी बना सकते हो। तो आज का ये वीडियो यहीं तक था दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक करके जाना बनता है भाई, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.